बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 125 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 125 है अबाउट थ्रेड स्टेट्स। हमने प्रीवियसली जो डिस्कशन किया उसे आइडिया होता है कि हर थ्रेड जो है वो हर वक्त एग्जीक्यूट नहीं कर रही होती। एक थ्रेड जो है जब वो सीपीयू को इस्तेमाल कर रही है, प्रोसेसर को इस्तेमाल कर रही है, तब वो एग्जीक्यूट कर रही है, तब वो अपनी कॉम्पिटिशन्स परफॉर्म कर रही है। लेकिन थ्रेड ये भी हो सकता है किसी और इवेंट का वेट कर रही हो, ये हो सकता है कोई इनपुट आउटपुट ऑपरेशन परफॉर्म कर रही हो, या किसी और टास्क के कंप्लीट होने का इंतज़ार कर रही हो। तो उस सूरत के अंदर थ्रेड जो है वो सीपीयू को नहीं इस्तेमाल कर रही होती। अगर वो सीपीयू को इस्तेमाल करें तो वो ऑप्टिमल नहीं होगा। उस वक्त वो सीपीयू रिलिंक्विश कर देती है और कोई और थ्रेड जो है सीपीयू को इस्तेमाल कर सकती है। तो इस लिहाज से देखा जाए तो थ्रेड मुख्तलिफ स्टेट्स के अंदर एग्जिस्ट कर सकती है। तो जो थ्रेड की मुख्तलिफ स्टेट्स हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। विंडोज़ के लिहाज से हर ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर थ्रेड्स का और प्रोसेस स्टेट मॉडल होता है, और जो भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम डिज़ाइन होता है वो एक सर्टन स्टेट मॉडल के लिहाज से या प्रोसेस स्टेट मॉडल या थ्रेड स्टेट मॉडल के लिहाज से डिज़ाइन किया जाता है। तो जो विंडोज़ के अंदर थ्रेड्स का स्टेट मॉडल है उसके अंदर ये सारी जो थ्रेड्स हैं या स्टेट्स हैं ये लिस्टेड हैं। एक थ्रेड रनिंग हो सकती है। रनिंग का मतलब है वो सीपीयू को इस्तेमाल कर रही है, कंप्यूटेशंस परफॉर्म कर रही है, रेडी, बिल्कुल रेडी फॉर एग्जीक्यूशन है, उसका सब कुछ तैयार है और बिल्कुल सेटअप हुई हुई है, जस्ट वो सीपीयू का वेट कर रही है। जो ही उसको सीपीयू मिलेगा आ, वो अपनी एग्जीक्यूशन परफॉर्म कर देगी। स्टैंड बाय है लेकिन रेडी नहीं है। स्टैंड बाय और रेडी में थोड़ा सा फ़र्क है। स्टैंड बाय का मतलब ये है कि वो कुछ इनिशियलाइजेशन, कुछ इन्फॉर्मेशन जो कि उसको रिक्वायर्ड है अपनी एग्जीक्यूशन को कंटिन्यू करने के लिए उनको गैदर कर रही है, और जो ही रेडी स्टेट के अंदर आएगी वो बिल्कुल रेडी फॉर एग्जीक्यूशन होगी। ट्रांजिशन स्टेट है, वेटिंग स्टेट है, इसी तरह टर्मिनेटेड जब वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है और जब बिल्कुल स्टार्ट होती है that is initialisation state. तो ये एक डायग्राम है, इस डायग्राम की मदद से इस स्टेट मॉडल को हम ज़्यादा बेहतर तरीके से अंडरस्टैंड कर सकते हैं। इस डायग्राम को देखें तो आप देखें जहाँ से स्टार्ट एरो है, यहाँ से स्टार्ट है, एक थ्रेड इनिशियलाइज हुई है। जब इनिशियलाइज होगी तो उसके लिए डेटा स्ट्रक्चर बनेगा और उसकी थ्रेड कंट्रोल ब्लॉक बनेगा और उसके बाद वो एक रेडी क्यू के अंदर प्लेस कर दी जाएगी। रेडी क्यू के अंदर और भी हो सकता है थ्रेड्स हों जो बिल्कुल रेडी फॉर एग्जीक्यूशन है।
बिल्कुल इनिशियलाइज हो गई हैं। और जब एक थ्रेड की बारी आ जाएगी तो वो स्टैंड बाय स्टेट के अंदर चली जाएगी। जब वो स्टैंड बाय स्टेट के अंदर है तो हो सकता है वो प्रीएम्प्ट हो जाए इन केस कोई हायर प्रायोरिटी थ्रेड आ जाती है। हायर प्रायोरिटी थ्रेड आने की सूरत में वो प्रीएम्प्ट हो जा सकती है और वापस रेडी स्टेट के अंदर जा सकती है। अगर स्टैंड बाय स्टेट के अंदर है तो स्टैंड बाय स्टेट से वो रनिंग, अगर कोई हायर प्रायोरिटी नहीं आती तो वो रनिंग स्टेट के अंदर जा सकती है। यहाँ पे आप समझेंगे स्विचिंग होगी। एक अभी ये मेमोरी के अंदर पड़ी हुई है, इसका स्टेटस सारा मेमोरी के अंदर पड़ा हुआ है, वो स्टेटस जो है स्विच होगा और इस स्पेसिफिक थ्रेड के ऊपर एग्जीक्यूशन ट्रांसफ़र हो जाएगी। इस स्पेसिफिक थ्रेड की एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो जाएगी, रनिंग स्टेट के अंदर आ गई, ठीक है। अब रनिंग से आगे कई सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं। हो सकता है कि जो उसका टाइम क्वांटम है वो पूरा हो जाए, टाइम क्वांटम पूरा होने के बाद ये वापस फिर से रेडी स्टेट में चली जाए, क्योंकि आपको पता है टाइम शेयरिंग होती है, एक आ, हर थ्रेड को एक स्लॉट मिलता है, वो स्लॉट पूरा हो गया और वो वापस रेडी स्टेट के अंदर चलेगी। हो सकता है वो स्लॉट पूरा होने से पहले कोई इनपुट आउटपुट ऑपरेशन परफॉर्म करना शुरू कर दे या किसी और इवेंट का वेट करना शुरू कर दे, तो वो वेटिंग स्टेट के अंदर आ जाएगी। वेटिंग स्टेट के अंदर जिस वो एक्शन का इंतज़ार कर रही है, अगर वो एक्शन अवेलेबल हो जाता है, परफॉर्म हो जाता है, तो ये वापस रेडी स्टेट के अंदर चली जाएगी, या फिर अगर बहुत ज़्यादा देर हो जाती है तो हो सकता है ये ट्रांजिशन स्टेट के अंदर चली जाए। जिस रिसोर्स का वो वेट कर रही है अगर वो मिल जाता है तो फिर ये ट्रांजिशन से हो सकता है कि फिर से रेडी स्टेट के अंदर चली जाए। फिर वापस रनिंग के अंदर आए तो रनिंग में ये भी हो सकता है कि उसका अभी स्लॉट भी पूरा नहीं हुआ, उसने इनपुट आउटपुट भी नहीं परफॉर्म की। तीसरी पॉसिबिलिटी क्या है कि उसकी एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जाती है। अगर एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जाती है तो वो फिर एग्जिट हो जाएगी, टर्मिनेट स्टेट के अंदर चली जाएगी, उसकी एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जाएगी। हो सकता है उसी थ्रेड को फिर से री इनिशियलाइज किया जाए तो फिर अगेन इनिशियलाइज स्टेट के अंदर आ जाएगी और ये साइकिल इस तरह से चलता रहेगा। तो जो थ्रेड होगी, एक वक्त में किसी भी थ्रेड को देखेंगे तो वो इन तमाम स्टेट्स में से किसी एक स्टेट के अंदर एग्जिस्ट कर रही हो। या तो वो अपनी एग्जीक्यूशन परफॉर्म कर रही है तो रनिंग स्टेट के अंदर है, एग्जीक्यूशन का वेट कर रही है तो रेडी स्टेट के अंदर है, जस्ट एग्जीक्यूट होने लगी है तो स्टैंड बाय स्टेट के अंदर है, और अगर किसी इवेंट का वेट कर रही है, रिसोर्स का वेट कर रही है तो वो वेटिंग स्टेट के अंदर है। फिर यहाँ पे एक और कॉन्सेप्ट है विंडोज़ के अंदर कि अगर आपके पास कई सारे प्रोसेसर्स हैं और कई सारी थ्रेड्स हैं।
तो जिस तरह हमने डिस्कस किया था कि विंडोज़ के अंदर एक अपना मैकेनिज़्म है, वो ऑटोमेटिकली हर थ्रेड को एक कोई प्रोसेसर असाइन कर सकती है। और किस थ्रेड को प्रोसेसर असाइन करने की ज़रूरत है, हो सकता है कोई ऐसी थ्रेड्स हों जो इतनी क्रूशल ना हो, उनको आप बैकग्राउंड में रखना चाहें। कोई ऐसी थ्रेड्स हैं जो आप चाहते हैं कि हर वक्त चलती रहे, तो उनको आप चाहते हैं कि उनको हर वक्त कोई ना कोई प्रोसेसर मिलता रहे या मोस्ट ऑफ द टाइम उनके पास कोई ना कोई प्रोसेसर हो। तो इसके लिए आप क्या करते हैं, एक प्रोसेसर एफिनिटी मास्क जो है वो डिफ़ाइन कर सकते हैं। विंडोज़ आपको ये फैसिलिटी प्रोवाइड करती है, प्रोसेसर एफिनिटी मास्क डिफ़ाइन कर सकते हैं और एक ऐसा मैकेनिज़्म विंडोज़ प्रोवाइड करती है कि आप ये बता सकते हैं कौन कौन सी आपकी थ्रेड्स जो हैं वो क्रूशल हैं और Windows most of the time कोशिश करेगी उन थ्रेड्स के पास कोई ना कोई प्रोसेसर हो। तो ऐसा करने के लिए मुख्तलिफ ए पी आईज़ हैं, ये ए पी आईज़ हैं, ये आप देख सकते हैं, set processor affinity mask, get processor affinity mask और तीसरा है सेट थ्रेड आइडियल प्रोसेसर। अगर एक थ्रेड के लिए मोस्ट आइडियल प्रोसेसर आप समझते हैं तो आप उसको असाइन कर सकते हैं कि यही वाला प्रोसेसर है, ये इसके लिए मोस्ट आइडियल है, इसी में इसकी एग्जीक्यूशन होगी। तो इनकी मदद से आप ज़्यादा बेहतर तरीके से अपनी थ्रेड्स को हैंडल कर सकते हैं। यानी कि जो मोस्ट आपकी क्रूशल थ्रेड्स हैं, आप चाहते हैं कि वो उनको हर वक्त प्रोसेसर मिला रहे, तो आप अफिनिटी की मदद से, प्रोसेसर अफिनिटी की मदद से ये टास्क भी परफॉर्म कर सकते हैं।